वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, हैस और दवा समंधित जानकारियों के लिए बैल आइकन को क्लिक करें नमस्कार दोस्तों, मैं दीपक कुमार, आपके अपने यूटूब चैनल DRX कुझ उपर आप सभी का हर्दिक स्वाकत करता हूँ आज हम लोग वलनी स्प्रे के बारे में जानेंगे, वलनी स्प्रे क्या है, क्यों यूज किया जाता है, इसका कॉमिलेशन क्या है, इसका बाडिम प्रभाग के दने समय तक रहता है, वलनी स्प्रे के यूज में किन किन सा अधावियों का ध्यां रखना चाहिए और इसका सैट क्या-क्या है तो आई यह सुरू करते हैं वॉनली स्प्रेय स्वन फार्मासुटिकर इंडस्ट्री लिम्टेट कंपनी की ब्रांडेड मेडिसीन है वॉनली स्प्रेय के कॉम्मिलेशन में डाइकलुफनेग, दि थाइलामाइन, लिंसीड ओयल में थाइल सेलिसिलेट एंड में Ländern फाल मुझूद है, यह दवा एक अच्छी पीढा-ारी वा सुझन कम करने वाली इस्प्रेय के रूप में कार करती है हाई अभ इसके यूज के बारे में जանको है वॉलनी स्प्रेय का मु zucchini प्रबल पीढा अई वा सुझन कम करने वाली दवा के रूप में कार करथी है इसके अनावा कंदे का दर्ध हो या कमर दर्ध हो या जोड़ो का जकड़ान हो या मासफेसें का खिचाव या गठिया का दर्द हो या पीठ दर्द हो गुठने का दर्द हो या नस पे नस चड़ गया हो तो वलनी स्प्रे का यूज किया जाता है इसे काफी आरा मिलता है आई अब जानते हैं कि वलनी स्प्रे के यूज में किन किन सावधानियों का ध्यां रखना चाहिए प्रेगनें प्रभाव के बारे में जान लेते हैं वलनी स्प्रे का प्रभाव प्रभावित इस्थान पर तुरंद कार करता है आयव इसके साइट फेक्स के बारे में जान लेते हैं वलनी स्प्रे का लगाए गए स्थान पर कई तरह के साइट फेक्स हो सकते हैं जैसे इसकीन पर इलर्जी होना इसकीन पर खुजली होना या तोचा का लाल हो जाना ये सब साइट फेक्स हो सकते हैं इसके अलावा वलनी स् पर असाने से मिल जाएगा, तो आप उसे ले सकते हैं, आपको ये वीडियो कैसा लगा, अपनी रा कमेंट बॉक्स में जरूर बताएगा, उमीद है आपको ये जानकारी पसंद आयोगी, तो इस वीडियो को लाइक करें, ज्यादा से ज्यादा सेर करें, ताकि किसी और को भी पूछ सकते हैं, या मेरे इंस्टाक्राम आइटी पे बात कर सकते हैं, आपकी हल्प करने की पोरी कोसिस करूँगा, इंस्टाक्राम का लिक वीडियो की डिस्क्रिप्सन में एड है, और एक रिक्वेस्ट है आपसे, अगर अभी तक आपने चैनल को सस्क्राइब नहीं किया तो प्लीज चैनल को सस्क्राइब जरूर से कर लें, इससे हर वीडियो का अपडेट आपको मिलता रहे, वीडियो को सुरू से अंतर देखने के लिए धन्यवाद